तो दोस्तों last year Realme 6 series Pakistan में लॉन्च हुई और काफ़ी ज़्यादा एक पॉपुलर सीरीज़ रही थी ये। मैंने पर्सनली भी काफ़ी वेट किया था और जैसे ही ये फ़ोन्स मार्केट में लॉन्च हुए, मैंने जाके realme 6 को परचेज़ किया अपने प्राइमरी फ़ोन की तरह इसको यूज़ करने के लिए। और अब realme 6 और 6 Pro दोनों को यूज़ करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्या 2021 में आपको ये दोनों फ़ोन्स लेने चाहिए और क्या मार्केट में बेटर ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करेंगे, बट उससे पहले चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसा ही कंटेंट लाता रहता हूँ। अब वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो देखो यार, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्लियरली Realme दो डिफरेंट टाइप के कंज्यूमर्स को टारगेट कर रहा था इन फ़ोन्स के साथ। Realme 6 गेमर्स के लिए बनाया है Realme ने और 6 Pro जो है वो डिज़ाइन और कैमरा लवर्स के लिए है, और इस चीज़ को मैं आगे एक्सप्लेन भी करूँगा। बट वीडियो में आगे जाने से पहले जल्दी से इनके प्राइस के बारे में बात करते हैं, क्योंकि ये एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है जब आप कोई भी फ़ोन लेते हैं। तो realme 6 दो वेरिएंट्स में लॉन्च हुआ पाकिस्तान में, four G B, one twenty eight G B and eight G B, one twenty eight G B. Four G B की जो प्राइस थी वो फोर्टी थाउजेंड थी, एट जी बी की फोर्टी फाइव थाउजेंड, जबकि realme 6 Pro की जो प्राइस थी वो एट जी बी में लॉन्च हुआ और उसकी फिफ्टी फाइव थाउजेंड प्राइस थी, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा सा ओवर प्राइस था ये। बट अगेन ये दोनों फ़ोन्स डिसकंटिन्यू हो चुके हैं, तो अगर आपको इनको लेना है आपको यूज्ड ऑप्शन कंसिडर करने होंगे। और realme 6 की जो प्राइस चल रही है आजकल, अगर आपको अच्छी कंडीशन में फ़ोन लेना है तो अराउंड थर्टी थाउजेंड का आपको ये मिल जाएगा। और मेरे पास जो realme 6 Pro है ये मैंने थर्टी नाइन थाउजेंड का लिया है, तो around thirty eight to forty thousand में आपको 6 Pro भी मिल जाएगा अच्छी कंडीशन में विद वारंटी एंड बॉक्स। लेकिन अब इन सबको साइड पे रख के आ, इनकी प्राइस को कंसिडर करते हुए मैं आपको बताऊंगा कि क्या 2021 में आपको ये फ़ोन्स लेने चाहिए। तो realme 6 में आपको लेजेंडरी Helio G ninety T का चिपसेट मिलता है और उसी के साथ U F S two point one की स्टोरेज है। और ये फ़ोन गेमर्स के लिए स्पेसिफिकली बनाया गया है क्योंकि इसमें आपको PUBG में out of the box smooth plus extreme का ऑप्शन मिल जाता है। और मैं फोर जी बी वेरिएंट की बात कर रहा हूँ, बट यार बिलीव मी Realme ने अपने सॉफ्टवेयर को इतने अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज़ किया है इस चिपसेट के लिए कि I don't think कि कोई भी और कंपनी इसके इवन क्लोज भी आती है। और ये मैं पर्सनल यूज़ के बात कह रहा हूँ क्योंकि मैंने Redmi Note 8 Pro और realme 6 को साइड बाय साइड यूज़ किया है। Redmi Note 8 Pro में बहुत ज़्यादा हीटिंग इश्यूज़ है और गेमिंग में भी कंसिस्टेंट फ्रेम्स वो आपको नहीं दे पाता, जबकि realme 6 की बात करें तो ये बिल्कुल भी हीट नहीं होता, थोड़ा बहुत ज़रूर होता है बट वो आगे जब आप हैवी गेमिंग करेंगे। और उसके अलावा यहाँ पर आपको काफ़ी कंसिस्टेंट फ्रेम्स मिलते हैं गेमिंग में और आपको जी एफ एक्स टूल भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको out of the box smooth plus extreme का ऑप्शन PUBG में मिल जाता है। अब आते हैं थोड़ा सा realme 6 Pro की तरफ। तो इस फ़ोन में आपको Snapdragon 720G का चिपसेट मिलता है जो कि एक एट नैनोमीटर चिपसेट है और ये काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट है, तो आप काफ़ी सारी बैटरी भी सेव करेगा। और स्नैपड्रैगन का चिपसेट है तो यहाँ पर आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं जैसे कि जी कैम वगैरह, और इनके बारे में आगे बात करेंगे। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया realme 6 परफॉर्मेंस यूज़र्स के लिए है और इस फ़ोन को मैंने यूज़ करके एडिटिंग की है, फ़ोटो एडिटिंग भी की है और काफ़ी हैवी गेमिंग भी की है, बट इसने मुझे कोई भी ऐसा इशू नहीं दिया। तो realme 6 अगर आप परफॉर्मेंस यूज़र हो आप इसकी तरफ जाओ, 6 Pro अगर आप कैमरा और डिज़ाइन लवर हो।
अब थोड़ा सा बात करते हैं इन दोनों फ़ोन्स के बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन के बारे में। क्लियरली यहाँ पर realme 6 Pro जीत जाता है और क्योंकि realme 6 में ना मुझे एक इशू आया है, यहाँ पर आपको पॉलीकार्बोनेट का स्टफ़ मिल जाता है बैक साइड पर, जैसा कि आप देख सकते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा स्क्रैचेस आ जाते हैं। और मैंने इस फ़ोन को कवर के साथ यूज़ किया, लेकिन इसके अपने कवर से ही इसके ऊपर स्क्रैचेस आ गए हैं, तो ये प्लास्टिक का एक डिसएडवांटेज आप इसको कह सकते हैं। जबकि realme 6 Pro में आपको ऐसा कोई भी इशू नहीं मिलता। ऑल्दो दोनों का जो फ्रेम है वो प्लास्टिक से बनाया गया है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट आपको मिलता है दोनों में, और दोनों फ़ोन्स काफ़ी लाइट वेट हैं, जो मुझे काफ़ी अच्छे लगे, क्योंकि यूजुअली जो xiaomi के फ़ोन्स होते हैं इस प्राइस रेंज में वो काफ़ी हैवी होते हैं, काफ़ी बल्कि होते हैं। तो अगर आपको लाइट फ़ोन लेना है आप इन फ़ोन्स की तरफ जा सकते हो। बट एक फ़ीचर जो मैं मिस कर रहा हूँ आजकल के नए फ़ोन्स में वो ये है कि हेडफोन जैक आपको उनमें नहीं मिलता, जबकि realme 6 और 6 Pro दोनों में ही आपको हेडफोन जैक का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो दोस्तों अब आते हैं कैमरास की तरफ, और जैसा कि मैंने आपको स्टार्ट में बताया realme 6 Pro camera lovers के लिए, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि realme 6 Pro और 6 में दोनों में ही आपको जो प्राइमरी सेंसर मिलता है वो 64 मेगापिक्सल का है, सैमसंग का जी डब्ल्यू वन, एक अल्ट्रा वाइड सेंसर आपको मिल जाता है, मैक्रो सेंसर भी आपको मिल जाता है। लेकिन realme 6 Pro में आपको एक ऑप्टिकल जूम लेंस मिल जाता है जिसमें आपको टू एक्स तक के जूम का सपोर्ट मिलता है। realme 6 में आपको एक सिंपल डेप्थ सेंसर मिलता है, जबकि 6 Pro में आपको एक ऑप्टिकल सेंसर मिलता है। तो पोर्ट्रेट शॉट्स अगर आप ज़्यादा लेते हो उसमें आपकी हेल्प करेगा ये, और अगर आप थोड़े से जूम्ड इन शॉट्स लेना चाहते हो तो उसके लिए realme 6 Pro मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। प्लस वहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का चिपसेट मिल रहा है, तो मेरे हिसाब से जो ओवरऑल कलर साइंस है और इमेज प्रोसेसिंग है वो स्नैपड्रैगन चिपसेट्स की ज़्यादा बेहतर होती है। तो अगर आप कैमरा के लिए कोई फ़ोन लेना चाहते हो स्पेसिफिकली, आप realme 6 Pro की तरफ जाओ। आ, उसके अलावा दोनों फ़ोन्स में आपको वीडियो में सेम कैपेबिलिटी मिल जाती है, फोर के थर्टी एफ पी एस में आप शूट कर सकते हो, ten eighty P sixty F P S में भी आप शूट कर सकते हो। फ्रंट कैमरा भी दोनों का काफ़ी सिमिलर है, बट realme 6 में आपको एक सिंगल सेल्फी कैमरा मिलता है, जबकि 6 Pro में आपको एक सिंगल सेल्फी कैमरा मिलता है प्राइमरी, और उसी के साथ आपको एक अल्ट्रा वाइड सेंसर भी मिल जाता है। तो ये तो बात हो गई इनके कैमरास के बारे में, जहाँ पर दोनों फ़ोन्स काफ़ी अच्छे हैं और realme 6 का भी कैमरा मैंने यूज़ किया है, काफ़ी शार्प फोटोज़ होती हैं, बट वीडियो में थोड़ी सी ज़्यादा ओवर शार्पनिंग कर देता है ये। तो आ, दोनों काफ़ी अच्छे फ़ोन्स हैं कैमरा के लिए, बट अगर आप एक चूज़ करोगे तो realme 6 Pro मेरे हिसाब से बेटर ऑप्शन है आपके लिए। दोस्तों अब आते हैं बैटरी एंड चार्जिंग स्पीड्स की तरफ, और इस डिपार्टमेंट में रियलमी बाकी स्मार्टफोन ब्रांड्स के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा आगे है। और जब ये फ़ोन्स लॉन्च हुए थे उस टाइम पे एक्चुअली ये फीचर आपको काफ़ी कम फ़ोन्स में प्रोवाइड किया गया था। इन दोनों फ़ोन्स में आपको एक 4300 हंड्रेड एम एच की बैटरी मिलती है और दोनों ही फ़ोन्स में आपको 30 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल रहा है और चार्जर आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलता है। उस टाइम पे ये चीज़ कॉमन नहीं थी, अभी तो आपको हर फ़ोन में जो है 30 वॉट और 33 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट मिल रहा है। बट जिस टाइम पे ये फ़ोन्स लॉन्च हुए थे उस टाइम पे मेरे हिसाब से बजट रेंज में कोई भी फ़ोन इतनी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता था जितनी कि रियलमी के फ़ोन्स करते थे। तो ये मेरे लिए काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट था इन फ़ोन के बारे में। बट आजकल के मार्केट को देख के चलें तो ये फीचर आपको ऑलमोस्ट सारे ही फ़ोन्स में मिल जाता है जो इस प्राइस रेंज में लॉन्च होते हैं। दोस्तों अब आते हैं इनके डिस्प्लेस की तरफ, एंड ये भी काफ़ी ज़्यादा एक स्पेशल फीचर है इनका, क्योंकि जो realme 6 series लॉन्च हुई थी ये one of the first phone थे जिसमें आपको 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिल रहा था बजट प्राइस रेंज में।
और दोनों ही फ़ोन्स में आपको सिमिलर डिस्प्ले मिलती है, टेन एटी पी का रेजोल्यूशन है, six point five inch screen size है। उसके अलावा यहाँ पर आपको एक I P S L C D display मिल रही है, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और उसके अलावा आपको 90 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिल रहा है, तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी बात है। बट अगेन आजकल के फ़ोन्स को देख के चलें तो 120 हर्ट्ज़ नॉर्मल बन चुका है। डिस्प्ले के बारे में मैं ये ज़रूर कहूँगा कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले है ये, और अगर आप मीडिया कंज्यूम करते हो, नेटफ्लिक्स वगैरह देखते हो, तो उनमें भी आपको टेन एटी पी का ऑप्शन मिल जाता है इसमें। बट एक प्रॉब्लम मुझे ये लगी कि इनमें जो ब्राइटनेस है वो ज़्यादा आपको नहीं मिलती, तो अगर आप ज़्यादा बाहर रहते हो या अगर आपका यूजेज जो है वो सनलाइट में ज़्यादा होता है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप दूसरे ऑप्शंस की तरफ जाओ, आ, क्योंकि इन फ़ोन्स की ब्राइटनेस उतनी नहीं है। डायरेक्ट सनलाइट में आपको थोड़ा सा इशू आएगा विजिबिलिटी में, बट अगर आप इंडोर्स यूज़ करते हो तब आपको कोई भी मसला नहीं आएगा इन फ़ोन्स के डिस्प्ले के साथ। तो दोस्तों ये तो हो गई इन दोनों फ़ोन्स की स्पेसिफिकेशंस। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सा ऑप्शन कंसिडर करना चाहिए, Realme 6, 6 Pro या मार्केट में अगर कोई और ऑप्शन अच्छा अवेलेबल है। तो देखो इस प्राइस रेंज में इन दोनों फ़ोन्स का जो एक सबसे अच्छा कॉम्पिटिटर है वो मेरे हिसाब से पोको एक्स थ्री है। उस फ़ोन में आपको ऑलमोस्ट सारे ही फीचर्स मिल जाते हैं, क्योंकि वो अराउंड 42,000 के प्राइस में लॉन्च हुआ, बट डिस्काउंट के बाद और सेल्स वगैरह चलती रहती हैं तो उसमें आपको अराउंड 38,000 का वो फ़ोन मिल जाएगा। और अगर उसके स्पेक्स की बात करें तो वहाँ पर आपको एक 120 हर्ट्ज़ की I P S L C D display मिल रही है, 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है, स्नैपड्रैगन 732G का आपको सपोर्ट मिल रहा है जो कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है। ऑलमोस्ट इन दोनों फ़ोन्स को बेंचमार्क में बीट कर जाता है, बट वहाँ पर भी आपको पबजी में स्मूथ प्लस एक्सट्रीम का ऑप्शन नहीं मिलता। तो स्मूथ प्लस एक्सट्रीम में खेलने के लिए आपको जी एफ एक्स टूल का यूज़ करना होगा। और प्लस वो एक 8 नैनोमीटर चिपसेट है तो बैटरी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से आपकी सेव करेगा, काफ़ी एफिशिएंट चिपसेट है वो। आ, उसके अलावा पोको एक्स थ्री में आपको सोनी का I M X six eighty two sensor मिल रहा है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का, एक अल्ट्रा वाइड है, एक डेप्थ सेंसर आपको मिल रहा है और एक मैक्रो सेंसर। और वहाँ पर आपको जो बिल्ड क्वालिटी मिल रही है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है बैक एंड फ्रंट साइड पर, प्लस आपको स्टीरियो स्पीकर्स का भी वहाँ पर सपोर्ट मिल रहा है। तो ऑलमोस्ट सारे बॉक्सेस चेक कर जाता है आ, जो है पोको एक्स थ्री। तो इस प्राइस रेंज में अगर आप कोई फ़ोन लेना चाहते हो स्पेसिफिकली आई वुड रिकमेंड कि आप पोको एक्स थ्री की तरफ जाओ। ऑल्दो जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में मेंशन किया, रियलमी की जो ऑप्टिमाइजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। तो अगर आप लेना चाहते हो आप रियलमी के फ़ोन्स भी ले सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं। पोको में और xiaomi के जो फ़ोन्स हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा बग्स और ग्लिचेस आते रहते हैं, तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हो आई वुड सजेस्ट कि आप रियलमी की किसी फ़ोन की तरफ जाओ। और अभी realme 8 सीरीज़ भी आने वाली है तो आप उसका भी वेट कर सकते हो। एनीवेज इस वीडियो को इधर एंड करते हैं। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो सब्सक्राइब भी कर देना और वीडियो को लाइक करके जाना। I will see you in the next video. Till then take care, good bye, अल्लाह हाफिज़।